एक बार फिर आप सभी का स्वागत है gostudy यूट्यूब चैनल के ऊपर। आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस वक्त SSC cgl के एग्ज़ाम चल रहे हैं। कुछ लोगों के एग्ज़ाम हो चुके हैं और कुछ लोगों के एग्ज़ाम बाकी हैं, लेकिन मेरे सभी प्यारे साथियों, जैसे ही SSC cgl के एग्ज़ाम खत्म होंगे, आपकी SSC CHSL की एग्ज़ाम डेट को अनाउंस कर दिया जाएगा। तो आपके पास सिर्फ 15 से 20 दिन बचे हुए हैं अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत बनाने के लिए। उस चीज़ को कंसीडर करते हुए मैंने आप सभी के लिए एक practice batch लॉन्च किया था, जिसकी पहली क्लास मैं आपको करवा चुका हूं और आज ये दूसरी क्लास है। पहली क्लास के अंदर भी मैंने आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवाए थे और इस क्लास के अंदर भी मैं आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवाऊंगा। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कहने का ये मतलब है कि मैं वो क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं जो क्वेश्चन बार बार एसएससी ने जो है वो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर पूछे हैं, तो SSC CHSL के अंदर भी पूछे जाने की संभावना है। तो ये क्लासेज जो हैं वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगी आखिरी समय पर। तो आपके पास ये पंद्रह दिन बचे हुए हैं, इन पंद्रह दिन के अंदर लगातार मेरे साथ प्रैक्टिस करो। मैं वादा करता हूं आपको उस लेवल तक पहुंचा दूंगा जहां पर आपको एक अच्छा स्कोर मिल जाएगा। और अगर आपने फिर भी अपने प्रिपरेशन को और ज़्यादा बूस्ट करना है तो भाई मैंने यहाँ पर एक PLAYLIST दे रखी है जिसके अंदर लेटेस्ट जो आपके SSC CHSL के एग्जाम हुए थे मार्च दो हज़ार तेईस के अंदर, उसके सारे पेपर के सोल्यूशन डाल रखे हैं। आप अगर इन क्लासेस को, पच्चीस क्लासेस हैं, इनको देख लेंगे, मैं वादा करता हूं कि आपको क्वेश्चन करने का नजरिया चेंज हो जाएगा। आप कहेंगे वाकई मैंने ऐसे क्वेश्चन तो पहले कभी किए ही नहीं थे, ये तरीका कहाँ से सीखने को मिल गया। तो ये तरीके मैंने यहाँ पर सिखा रखे हैं और इतने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स आपको सिखा रखे हैं कि आप जब इन क्लासेस को कंप्लीट कर लेंगे तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ मैं भी जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकता हूँ, मैं भी पेपर के अंदर जो है वो पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन कर सकता हूँ। तो इसी के साथ पहले क्वेश्चन के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कहता है। चलिए, तो पहला ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और पहला ही क्वेश्चन जो है वो आपका एवरेज का क्वेश्चन है। जैसे कि बहुत सारे बच्चों की डिमांड होती है कि एवरेज के क्वेश्चंस करवाए जाएं, एवरेज के क्वेश्चंस करवाए जाएं, पेपर के अंदर वाकई एवरेज के क्वेश्चन जो हैं वो बहुत ही अच्छे अच्छे पूछे जाते हैं। ये जो फॉर्मेट आपके सामने क्वेश्चन का दिख रहा है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको बार बार देखने को मिले होंगे जब आपने प्रीवियस ईयर सेट्स को सॉल्व किया होगा, और आने वाले एग्जाम्स में आपको एक क्वेश्चन आपके सेट में जरूर देखने को मिलेगा इस टाइप का। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस क्वेश्चन को देखेंगे कि कितनी आसानी से हम बना सकते हैं। ये क्वेश्चन कहता है कि पंद्रह एथलीट और तीन प्रशिक्षकों का औसत वजन साठ किलोग्राम है। जब तिरसठ किलोग्राम औसत वजन के चार और एथलीटों को समूह में शामिल किया जाता है तो समूह का औसत वजन जो है वो कितना हो जाता है, तो आपको बताना है। सिंपली अगर मैं बात करूं कि पंद्रह एथलीट और तीन प्रशिक्षक यानी अट्ठारह लोगों का, जो अट्ठारह लोग हैं उनका जो औसत वजन है वो कितना है, साठ किलोग्राम है, और उसमें से चार लोगों का औसत वजन जोड़ा जा रहा है, उनका औसत कितना है, उनका औसत जो है वो तिरसठ है। मैं आपसे कहता हूं कि पूरे ग्रुप का जो है औसत आप साठ मान लो, जितना एक्स्ट्रा होगा वो इसमें जोड़ देंगे। अब ये देखिए आप साठ से कितना एक्स्ट्रा है, मैं कहता हूं कि एवरेज जो है वो तीन एक्स्ट्रा है। अब तीन तो एवरेज एक्स्ट्रा है, लेकिन ओवरऑल कितना एक्स्ट्रा है, क्योंकि चार लोग हैं ना यहाँ पर, तो चार तीन बारह, कितना एक्स्ट्रा है, बारह के जी एक्स्ट्रा है। ये जो बारह के जी है ना वो कितने लोगों में डिवाइड होगा, अठारह चार बाईस लोगों में डिवाइड होगा।
ठीक है। तो अगर हम डिवाइड करेंगे तो पॉइंट लगाएंगे, ये बन जाएगा 120, 22 पंचे 110, ठीक है। आपके पास कितना बचेगा, 10 बचेगा, 10 बचेगा, पॉइंट लगा है तो 0 बढ़ा देंगे तो आपका 100 हो जाएगा, तो 22 चक्कू 88, ठीक है। अगर 22 पंचे करेंगे तो 110 बाहर निकल जाएगा। कहने का मतलब है 60 प्लस पॉइंट फिफ्टी फोर, और 60 प्लस पॉइंट फिफ्टी फोर का मतलब है सिक्सटी पॉइंट फिफ्टी फोर। तो अब हम इसे क्या कंसीडर करें, क्या हम 60 आंसर माने या फिर सॉरी 61 माने या फिर 60 माने? क्योंकि ये आंसर तो आप खुद चूज कर सकते हैं कि ये दोनों आंसर नहीं होगा, लेकिन अब आप कंफ्यूज हैं कि 61 माने या 60 माने। मेरे भाई एक चीज़ हमेशा याद रख लेना, कभी भी 60 पॉइंट आपका 50 दे रखा हो तो कभी 61 कंसीडर मत करना, इसे 60 ही कंसीडर करना, या इससे कम हो तो आप 60 ही कंसीडर करना। लेकिन जैसे 60 पॉइंट आपका 51 हो गया तो आप इसे 61 ही कंसीडर करोगे। ओके, तो आप यहाँ पर राइट आंसर क्या दोगे, आप 61 इसका बिल्कुल सही जवाब दोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को देखने के बाद आपको लगेगा कि हम सर इस क्वेश्चन के अंदर क्या करें। अलजेब्रा का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आप इसे मेरी नज़रों से देखें तो ये नज़रें क्या कहती हैं कि ये x square plus one upon x square लिखा हुआ है और ये बराबर 7 दे रखा है, और ये क्या दे रखा है, ये दे रखा है x cube plus one upon x cube, जिसका आपको आंसर बताना है। अगर आप इस नज़र से देखेंगे तो आपको ये चीज़ नज़र आएगी, और ऐसा फॉर्मेट कभी आपको क्वेश्चन में दिखाई दे तो आप यही मानना x square plus one upon x square, ठीक है। अब आप स्क्वायर से कभी क्यूब पे डायरेक्ट जा सकते हैं, आप कहेंगे सर कभी नहीं जा सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको रिवर्स आना पड़ेगा। कहाँ पर आना पड़ेगा, आपको x plus one upon x पे आना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ता है, उसके लिए जब भी आप प्लस से प्लस में आएंगे तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर 2 प्लस करेंगे और इसका रूट ले लेंगे। जब आप इसका रूट लोगे तो 9 का रूट कितना निकल के आएगा, आपका 3 निकल आएगा। अब, अब आप x से x cube पे चले जाएंगे, उसके लिए क्या करना पड़ता है, आपका p cube माइनस आपका करना पड़ता है थ्री पी। अब आपका p कितना दे रखा है, 3 दे रखा है, तो 3 का क्यूब करेंगे तो आपके पास 27 आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर p रखेंगे तो 3 3 9, आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका 27 माइनस 9 आपका 18 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका ए ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कहता है कि 15% छूट देने के बाद एक विक्रेता एक मशीन को 1,22,700 रुपये में बेचना चाहता है। मशीन को किस मूल्य पर अंकित किया जाना चाहिए? सिंपली इस टाइप के क्वेश्चंस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं पेपर के दौरान। अगर आप 15% की छूट दे रहे हैं तो आप उस चीज़ को 85% के ऊपर बेच रहे हैं। कितने पर बेच रहे हैं? 85% पर। अमाउंट क्या है? 1,22,700 रुपये पर बेच रहे हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि आप 1% का मान निकाल लो, अब जब आप 1% का मान निकालेंगे तो इसके नीचे कर देंगे 1,22,700 अपॉन 80।
अब आपके पास एक परसेंट का मान निकल के आ गया। आपको तो मार्क प्राइस बताना है, मार्क प्राइस तो आपका हंड्रेड परसेंट होता है ना भाई, है ना। तो आप हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए आप इधर भी हंड्रेड का गुणा करेंगे और आप इधर भी हंड्रेड का गुणा करेंगे, तभी तो आप सौ परसेंट निकाल पाएंगे। अब इसको काट लो, अगर पाँच से काटोगे तो ये सत्रह बार जाएगा और इसे पाँच से काटोगे तो ये बीस बार जाएगा। अब अगर सत्रह को काटोगे तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, ओके, बचा आपके पास तीन, आपका हो गया सत्रह दूनी चौंतीस। अब आपके पास कितना बचा, तीन बचा, तो आपका हो गया सत्रह एकम सत्रह, ठीक है। उसके बाद आपके पास कितना बचा, तेरह पड़ा बचा आपके पास, तो हो गया एक सौ तीस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस हो जाएगा। अब आपके पास ग्यारह बचा है, ठीक है, आप दशमलव लगाएंगे, जीरो जीरो बढ़ाएंगे, ये बन जाएगा एक सौ दस, सत्रह छक्का एक सौ दो। इतनी बात क्लियर है। तो one two one seven point six में आप जो है वो ट्वेंटी का गुणा कर देंगे, ठीक है। जब आप ट्वेंटी का गुणा करेंगे तो आपके पास आंसर क्या निकल के आएगा, बारह कैरी आए एक, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, ठीक, कैरी आए एक, दो एक कम दो, एक तीन, ठीक है, फिर दो दूनी चार और दो सौ चौदह। One double four three five two आपको कहाँ पर देखने को मिल रहा है, वो आपको बी ऑप्शन के अंदर देखने को मिल रहा है। राइट आंसर आपका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक कंपनी में केवल दो प्रकार के कर्मचारी, कर्मी और अधिकारी हैं। पैंतीस परसेंट कर्मचारी अधिकारी और एक अधिकारी का औसत मासिक वेतन जो है वो एक कर्मचारी के संयुक्त मासिक वेतन से उनतालीस हजार रुपये अधिक है। एक अधिकारी और एक कर्मी के औसत मासिक वेतन में कितना अंतर है? मैं कह रहा हूँ इस क्वेश्चन को बहुत सारे बच्चे छोड़ के आते हैं क्योंकि ये SSC CHSL का लेटेस्ट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में देखने को बार बार मिलते हैं और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो है, नाइन्टी परसेंट बच्चे जो हैं वो इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? क्योंकि उनको एक्चुअल अप्रोच ही नहीं पता है कि इस क्वेश्चन को कैसे करना है। सिंपली मैं कहता हूं कि टोटल तो आपके कर्मचारी हैं, उसमें से कुछ कर्मी हैं और कुछ अधिकारी हैं, इन दोनों को मिला के कर्मचारी बोला जा रहा है, ठीक है। तो कर्मी को कभी कर्मचारी मत कंसीडर कर लेना, कर्मी कर्मचारी को मिलाकर कर्मचारी कहा जा रहा है। तो मैंने कर्मी को के से डिवाइड डिनोट कर दिया और अधिकारी को ए से डिनोट कर दिया। जहां पर आपसे बोला गया है कि अधिकारी आपके पैंतीस परसेंट हैं, ठीक है, तो आपके कर्मी कितने हो जाएंगे, पैंसठ, और पैंसठ और पैंतीस का रेशियो कितना हो जाएगा, आपका रेशियो आ जाएगा तेरह और सात, ये आ जाएगा ना भाई। अगर मैं यहाँ पर अधिकारी और कर्मी का रेशियो निकालूं कि अधिकारी आपके पैंतीस हैं और ये आपके पैंसठ हैं, तो रेशियो आपका कितना हो जाएगा, सात और तेरह का ही रेशियो हो जाएगा। तो वही तो मैंने यहाँ पर रेशियो लिख दिया है डायरेक्टली। तो डायरेक्टली माइंड से भी कुछ चीज़ें कैलकुलेट करना सीखो आप लोग, ओके। चलो अब कहा गया है कि एक अधिकारी का जो मासिक वेतन है ना, वो एक कर्मचारी के संयुक्त मासिक औसत वेतन से जो है वो उनतालीस हजार रुपये अधिक है। मैंने माना कि जो कर्मचारी है ना, टोटल कर्मचारी का औसत मासिक वेतन जो है वो एक्स है, तो अधिकारी का जो है वो एक्स से उनतालीस हजार रुपये अधिक है। इतनी बात क्लियर है। अब मैंने यहाँ पर एक खींची लाइन। अब यहाँ पर आप जब इनका डिफरेंस निकालेंगे तो आपका कितना आएगा, उनतालीस हजार आएगा। ठीक है भाई, उनतालीस हजार आ गया। अब तेरह रेशो बराबर उनतालीस हजार, तो एक रेशो बराबर कितना हो जाएगा, तीन हजार, तो सात रेशो बराबर कितना हो जाएगा, इक्कीस हजार। जब ये वाला फॉर्मेट मैंने आपको ये वाला मेथड कराया तो हमेशा बोला है कि यहाँ पर अगर प्लस का ऑपरेशन लगा तो यहाँ पर आपका माइनस का ऑपरेशन लगेगा। यहाँ पर आपने x में प्लस किया तो यहाँ पर आप x में माइनस करेंगे तो यहाँ पर आपका x माइनस कितना आ जाएगा, इक्कीस हजार आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, इक्कीस हजार आ जाएगा। अब डिफरेंस निकालने का मतलब क्या होता है, बड़े में से छोटा माइनस करना। आपसे पूछा गया ना कि एक अधिकारी और एक कर्मी के मासिक औसत वेतन का अंतर क्या हो जाएगा, बड़े में से छोटे को माइनस करना है तो आप करिए x plus three nine double zero में से आपको माइनस करना है, क्या माइनस करना है, x माइनस इक्कीस हजार, यही तो माइनस करना है। अब अगर इस प्लस को आप खोलोगे x plus three nine double zero, ठीक है, माइनस, जब आप खूब ब्रैकेट खोलोगे तो ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा इक्कीस हज़ार हो जाएगा ना, यही तो डिफरेंस है भाई। अब देखिए x से x तो आपका कट जाएगा, ये लो भाई x से x कट गया, उनतालीस और इक्कीस हज़ार कितना हो जाता है, उनतालीस और इक्कीस आपका साठ हज़ार हो जाएगा। यही आपका डिफरेंस था। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था, यही सबसे बेसिक और सबसे ईजी मेथड है। इसके अलावा इस क्वेश्चन को आप कहीं किसी भी तरीके से इससे ईजी आप नहीं बना सकते हैं, चाहे एक्स वाई कुछ भी आप माने, आप इस क्वेश्चन को अदर तरीके से किसी और तरीके से सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ये जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का मेथड मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत सारे क्वेश्चंस पे अप्लाई होता है, जैसे कि इस क्वेश्चन पर भी अप्लाई हो गया। इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आगे आपको देखने को मिलेंगे, आप इसी तरीके से करेंगे तो आपके क्वेश्चन जो है वो बहुत ही जल्दी हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर दो समद्विबाहु त्रिभुज हैं, जिनमें से ए बी बराबर ए सी है, पी क्यू बराबर पी आर है। यदि ए बी और पी क्यू बराबर हो और बी सी क्यू आर हो तो बी आपका कोण जो होगा वो 50 डिग्री होगा, तो आर कोण का आपको मान बताना है। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं डायग्राम बना लेता हूँ, उससे क्या होगा आपको जो है वो क्वेश्चन ज़्यादा समझ आएंगे। चलिए तो हमने पहले एक ये डायग्राम बनाया, थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, और दूसरा ये बनाया। ओके, चलो अब हम इनको मान लेते हैं कि ये आपका ए है और ये आपका बी है और ये आपका सी है, ये आपका पी है और ये आपका क्या है, क्यू है और ये आपका आर है। इतनी बात क्लियर है। अब यहाँ पर बोला गया है ए बी बराबर ए सी, मतलब ए बी बराबर आपका ए सी है। आगे बोला गया पी क्यू बराबर पी आर है, ले लो पी क्यू बराबर पी आर कर दिया। अब आगे बोला ए बी बराबर पी क्यू है, मतलब ए बी ए बी बराबर पी क्यू है, कहने का मतलब है कि ये जो है ना इसके बराबर भी है, और बी सी बराबर क्यू आर है, बी सी बराबर क्यू आर है। अब हम यहाँ पर सिमिलरिटी लगा सकते हैं ना, सिमिलरिटी के अकॉर्डिंग ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी, ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी और ये वाली भुजा इसके बराबर हो जाएगी। इतनी बात क्लियर है। अब देखो आगे क्या बोला गया है कि कोण बी 50 डिग्री दे रखा है, आप इसको बी 50 डिग्री दे दो। अगर ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो इसके एंगल का एंगल, इसके इस भुजा के सामने एंगल 50 है तो इस भुजा के सामने भी एंगल आपका कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। उसी प्रकार सिमिलैरिटी के अकॉर्डिंग ये वाला भी एंगल आपका 50 हो जाएगा। अगर ये 50 हो गया तो ये वाला भी आपका 50 हो जाएगा। ओके, और आर हमसे पूछा गया है तो वही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पर सिमिलरिटी लगी है, आप इसको पढ़ने से भी आप आंसर दे सकते थे। ए बी और पी क्यू आर पढ़ के जब आप ये वाला थ्योरी पूरी पढ़ते तो आप वहीं पर डिसाइड कर सकते थे कि राइट आंसर इसका 50 ही होगा। ओके, तो जब आप लगातार मेरे साथ प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये डायग्राम भी नहीं बनाना पड़ेगा, आप पढ़कर ही आंसर का जवाब दे देंगे कि अगर बी आपका 50 है तो आर भी आपका 50 होगा, क्योंकि यहाँ पर सिमिलरिटी लग रही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत सारे बच्चों ने सिमिलरिटी नहीं पढ़ी होगी, एक बार आप लोग सिमिलरिटी पढ़ लेना, उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में देखने को मिलते हैं, बट इतने ज़्यादा नहीं, आपके सेट में शायद ही एक रेयर केसेस में जो है ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ज़्यादा नहीं पूछा जाता है लेकिन पूछ लिया जाता है। चलिए, ये क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन में अगर आप आर सॉरी आर डिवाइड कर दे तो ऊपर कितना बचेगा आपका, ऊपर आपका आठ बचेगा, नीचे कितना बचेगा, नीचे आपका आर बचेगा, फिर प्लस इसके नीचे आप डिवाइड करेंगे तो वन अपॉन आर हो जाएगा और माइनस का आपका आठ बचेगा, बराबर कितना दे रखा है एक बटे चौदह। आगे फर्दर इसे सॉल्व करेंगे तो आपका कितना हो गया, चौदह अट्ठे एक सौ बारह हो जाएगा, बराबर इधर आ जाएगा x plus one upon x और माइनस आठ, क्योंकि हमने इसको क्रॉस कर दिया ना, एक से गुणा करोगे तो x plus one upon sorry r plus one upon r हो जाएगा, तो इसे x ना मान के इसे आर मानो भाई, ठीक है, मैंने x लिख दिया, इसे आर मानो। अरे रे कहाँ जा रहा हूँ भाई, इसे आर मानो, ठीक है, r plus one upon r minus आपका आठ हो जाएगा। आपसे यही तो पूछा r plus one upon r, तो इसको इधर कर दो तो ये आपका आंसर जो है 120 आ जाएगा, 120 इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, ये क्वेश्चन बोर्ड मॉस का है, इसको सॉल्व करने के लिए सिंपली सात थ्री इक्कीस छः कितना हो जाएगा आपका सत्ताईस हो जाएगा, सत्ताईस बटे सात और इसको इंटू लिख लो सात बटे चौवन।
ठीक है, माइनस आपका हो जाएगा तीन, माइनस ब्रैकेट में चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे चार। अब इसे बराबर करने के लिए दोनों तरफ ऊपर नीचे दो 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 से गुणा कर दूं तो ऊपर छः हो जाएगा, नीचे चार हो जाएगा, हमें सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी, है ना। तो जहाँ पर आपको बराबर करने का मौका मिले, जहाँ पर कैलकुलेशन को ईजी बनाने का मौका मिले, कभी वो मौका मत छोड़ो। वही मौका है आपको क्वेश्चन को और ईजी बनाने का। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। अब क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो ये सात से सात कट जाएगा, सत्ताईस दूना चौवन है ना। तो यहाँ पर आपका कितना निकल के आएगा, एक बटा दो माइनस का, माइनस का आगे अब अगर सॉल्व करोगे तो थ्री माइनस ग्यारह में से छः जाएगा तो आपका कितना बचेगा, पाँच बचेगा। तो यहाँ पर पाँच बटे चार हो जाएगा, है ना, प्लस आपका ए बाई फोर। अब आगे इसे सॉल्व करोगे तो एक बटा दो माइनस चार तीन बारह, बारह में से पाँच जाएगा तो आपका सात बटे चार बचेगा। अब मैं इसे बरा, बना बराबर कर सकता हूँ, ठीक है। बेस बराबर करने के लिए मैं इसे दो से गुणा कर दूंगा, इसे भी दो से गुणा कर दूंगा, तो मैं इसे दो बटे चार लिख सकता हूँ। आप कहेंगे बिल्कुल सर, हम दो बटे चार इसे लिख सकते हैं। लिख दो भाई दो बटे चार माइनस दो बटे चार, अब परा सॉरी प्लस, बोर्ड मास के क्वेश्चन इसीलिए तो डिफिकल्ट होते हैं भाई, बहुत कुछ करना पड़ता है, बराबर जीरो। अब देखिए अगर आप इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना बचेगा आपका, माइनस का पाँच बटे चार प्लस का ए बाई फोर बराबर जीरो। तो आपका ए कितना निकल के आएगा, अगर आप इसे फर्दर सॉल्व करेंगे, थोड़ा सा मैं ऊपर ले रहा हूँ इसको, ठीक है, आप लोग थोड़ा मैनेज करिएगा, इसको ऊपर ले रहा हूँ ताकि आपको समझा सकूँ। अब ए बाई फोर माइनस वाला जो है वो बराबर के उधर चला जाएगा तो आपका फाइव बाई फोर हो जाएगा, ये फोर से फोर कट जाएगा तो आपका ए बराबर आंसर निकल के आ जाएगा फाइव, जो कि आपका सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। ओके, चलो बड़ा बड़ा लिखता हूँ ताकि यार आपको समझ आ सके, ठीक है, इसलिए नहीं कि मेरे को दिक्कत नहीं होती है, बस ये होता है कि आपको जो है जब आप मोबाइल पर देखते हैं ना तो आपको वहाँ पर भी बड़ा दिखाई देना चाहिए। ओके, चलो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इतना इजी है, लेकिन एग्जामिनर आपसे क्या जानना चाहता है कि क्या आपको ये पता है कि एक सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं या फिर कितने मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। आपसे यूनिट के बारे में आपकी नॉलेज जानना चाहता है कि यूनिट के बारे में आपको अच्छे से पता ही या नहीं, उसी चीज़ का उपयोग करके इस क्वेश्चन को आपके सामने रखा गया है। तो यहाँ पर देखिए बोला गया है कि आठ मीटर इंटू छः मीटर इंटू बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की एक दीवार का निर्माण करने के लिए पच्चीस सेंटीमीटर और ग्यारह पॉइंट पच्चीस सेंटीमीटर इंटू सिक्स सेंटीमीटर की ईंटों की कितनी की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपली इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पर सेंटीमीटर है तो यहाँ पर भी आपको सेंटीमीटर में ही बना, बना, बनाना पड़ेगा। तो आठ मीटर में कितने सेंटीमीटर हो जाएंगे, आठ सौ सेंटीमीटर हो जाएंगे, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। 6 मीटर में कितने हो जाएंगे सेंटीमीटर, 600 हो जाएंगे। अब ये तो आपका सेंटीमीटर में लिखा ही है, तो हम इसे लिख सकते हैं 225 बटे दस, पॉइंट को मैंने हटा दिया। इधर कितना है, इधर आपका 25 इंटू आपका ग्यारह पॉइंट पच्चीस बटे मैंने कर दिया हंड्रेड और इंटू आपका छः कर दिया। और हमें निकालना क्या है, हमें तो ईंटों की संख्या निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं करूँ पच्चीस चक्कू सौ, ठीक है, पच्चीस चक्कू सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस, नौ एक कम नौ, नौ पचे पैंतालीस हो गया, नौ पचे पैंतालीस, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ठीक है, छः से कट गया ये, तो यहाँ पर दस बचा। अब मैं पाँच से दो काट लूँ, है ना, अब ये चार उधर चला जाएगा, चार दूनी आठ, आठ आठ चौंसठ, यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा चौंसठ सौ। तो चौंसठ सौ ईंटों की जरूरत होगी इतनी लंबी, इतनी ऊंचाई और इतनी मोटाई वाली दीवार बनाने के लिए। राइट आंसर आपका 64, मतलब बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक विक्रेता अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन एक किलोग्राम के लिए वह 900 ग्राम भार का उपयोग करता है, उसका लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा। अब देखिए अगर किसी व्यक्ति को देना था 1000 ग्राम, लेकिन उसने 900 ग्राम दिया है, है ना, कितना दिया, 900 ग्राम दिया है, तो 9 से 10 आपका हो जाएगा, 9 पर 1% की बढ़त, तो एक बटा नौ बराबर कितना हो जाता है, ग्यारह सही एक बटा नौ हो जाता है। चीज़ तो उसे कितनी देनी थी, 1000 ग्राम, लेकिन भाई कितनी दी, 9 दी है, 900 ग्राम दी है, तो उसने फ़ायदा लिया है ना। आपको बता रहा है कि आपको बता रहा है कि 1000 ग्राम दे रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में भाई वो चीज़ 900 ग्राम ही दे रहा है, ठीक है, तो उस चीज़ पर वो फ़ायदा ले रहा है। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करना था। अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि एक छात्र द्वारा चार विषय में प्राप्त औसत अंक 75 हैं, लेकिन जब अंक इसमें अंग्रेजी के अंक जोड़े जाते हैं तो कुल औसत अंक 70 हो जाता है, तो उसने अंग्रेजी में कितने अंक प्राप्त किए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मैं कहता हूं कि आपके जो औसत अंक हैं चार विषय में कितने हैं, 75 हैं। अगर अगला एक विषय अंग्रेजी का आता और वो भी आपका 75 ही लेके आता तो आपके जो पांच विषय के अंक थे उसमें कोई एवरेज का फर्क नहीं पड़ता, वो 75 ही हो जाता। लेकिन भाई ऐसा नहीं हुआ है। ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक्चुअल में जो पांच विषय का एवरेज बन के आया वो कितना आया है, वो 70 आया है। कितना आया है आपका, 70 आया है। कहने का मतलब ये जो अंग्रेजी के मार्क्स आए थे ना भाई, ये मार्क्स कम आए थे। अगर 75 आए थे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, फिर 75 का 75 हो जाता, और अगर ज़्यादा आए होते तो यहाँ पर 75 से 76 हो जाता। लेकिन यहाँ पर कमी आई है, मतलब यहाँ पर जो अंग्रेजी के मार्क्स थे वो 75 ना आके कुछ कम आए थे। कितना कम कमी पड़ी है, 75 से 70 हो गया, 5 की कमी पड़ी है। कितने मेंबर पे, 5 लोगों पर, यानी 25 कम लेके आए थे अंग्रेजी वाले सब्जेक्ट के अंदर। तो 5 में से 5 गया 0, 7 में से 2 गया 5, मतलब जो अंग्रेजी के मार्क्स बने थे वो 50 ही बने थे, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा 50।
अब ये कॉन्सेप्ट अगर किसी को ना समझ आया हो तो भाई मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, इसकी पाँच मिनट की एक सेपरेट वीडियो बना के डाल दूंगा जिसको भी ये कॉन्सेप्ट समझ ना आया हो। एक बार दोबारा क्लियर कर दूं इस कॉन्सेप्ट को ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए। ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है इसलिए कह रहा हूं, मैं दोबारा क्लियर कर रहा हूं। चार विषय में अगर आपके अंक पचहत्तर हैं, ठीक है, और अंग्रेजी के अगर पचहत्तर ही मार्क्स आते तो पांचों विषयों के एवरेज जो है वो पचहत्तर ही आ जाता। लेकिन भाई पाँच की कमी हो गई, पाँच की कमी कितने में होगी, ये तो खुद को पाँच तो कम लेके आया और इन चार लोगों का भी कम कर दिया, मतलब टोटल पांच लोगों का पाँच पाँच कम हुआ है। कितना कम हुआ, पच्चीस कम हुआ है, यानी ये पच्चीस घर से कम लेके आया था, पच्चीस जो है वो सब्जेक्ट के अंदर कम मिले थे। कितने मिले थे इसके अंदर, सिर्फ पचास मार्क्स ही मिले थे। तो राइट आंसर यही हो जाएगा, अंग्रेजी के अंदर पचास मार्क्स ही मिले थे। चलो दोबारा समझा दिया है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित विकल्प में से सबसे बड़ा ज्ञात करो। तो भाई ये तो आपका पॉइंट सिक्सटी तो दो ही रखा है, तीन बटा छः कितना होता है, एक बटा तीन तैंतीस होता है, तो आपका दो बटा तीन आपका पॉइंट सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर भी पॉइंट फिफ्टी सेवन दे रखा है, एक बटा पाँच बीस होता है, तो एक बटा चार आपका पाँच बटा सॉरी चार बटा पाँच आपका पॉइंट अस्सी हो जाएगा। तो यही तो सबसे बड़ा है भाई, पॉइंट अस्सी। राइट आंसर आपका डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, सिंपल क्वेश्चन है, पी क्यू वैल्यू रखनी है, पी प्लस क्यू कितना है, पी प्लस क्यू आपका ग्यारह दस इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपसे क्यू आर पूछा है, क्यू आर आपका बारह दस बाईस एक तेईस हो जाएगा, और तेईस वाला सिर्फ एक आंसर दिख रहा है, आगे बढ़ो मत, ए आंसर टिक करके निकल जाओ चुपचाप। अगला देखिए, एक ठोस अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल सोलह छह सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका आयतन ज्ञात करिए, इसका आयतन क्या हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को करने का तरीका मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त बताऊंगा, मैं सॉल्व सॉल्यूशन वाला नहीं बताऊंगा, मुझे पता है कि आपको सॉल्व करने का तरीका पता होगा, फॉर्मूले मैं सारे बता दूंगा, लेकिन जो मैं आपको तरीका बताऊंगा उसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा भाई, बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन से सुनिएगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपने वो चीज़ मिस कर दी तो आप इस क्वेश्चन को ईजी तरीके से करना मिस कर देंगे, और मैं ईजी ही तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, डिटेल वाला तरीका नहीं बता रहा हूँ। देखिए ठोस गोले का जो होता है पृष्ठीय क्षेत्रफल वो चार फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो हम आधे का क्या बोल सकते हैं, टू पाई मतलब बाईस बटे सात और आर स्क्वायर बराबर आपका कितना हो जाएगा, आपका बराबर हो जाएगा one six six three two, one six six three two, okay, one six three three two हो जाएगा। अब एक चीज़ देखिए आप लोग, अब एक चीज़ देखिए, अगर आपको आयतन निकालना है तो आयतन निकालने के लिए आपको दो बटा तीन, क्योंकि पूरे का आयतन होता है चार बटा तीन, आधे का हो जाएगा दो बटा तीन पाई मतलब बाईस बटे सात आर क्यूब, क्या हो जाएगा, आर क्यूब हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है। और यहाँ पर आर क्यूब जो यहाँ से आर निकलेगा वही तो आप रखोगे। कहने का मतलब जो आपका आर निकलेगा वो कैसा अंक होगा, वो एक पूर्णांक होगा। अगर पूर्णांक नहीं होता तो यहाँ पर आंसर भी आपका क्या आता, पॉइंटों में आता। पूर्णांक होगा। अब पूर्णांक होगा चाहे कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, इतना आपने बता दिया पूर्णांक होगा। अब एक चीज बताइए, 22 को कोई क्या काट पाएगा? इसके अंदर कोई ऐसी संख्या है जो 22 को काट पाएगी? आप बोलेंगे ना, 22 को तो कोई नहीं काट पाएगी। अगर वो संख्या 22 को नहीं काट पाएगी मतलब यहाँ पर मल्टीपल आपका 22 का होगा, मतलब 11 का होगा। 11 दूनी 22 मतलब 11 से ये डिविजिबल होगा आपका आंसर। चेक कर लो भाई कौन सा आंसर 11 से डिविजिबल है, और 11 से डिविजिबल की आपको डिविजिबिलिटी रूल आना चाहिए। ओके, अब देखिए यहाँ पर पाँच एक छः, छः तीन नौ, नौ माइनस चार दो छः दो आठ, जीरो या ग्यारह आया, जीरो या ग्यारह आना चाहिए, नहीं आया ये नहीं होगा। ठीक है, एक तीन, तीन एक चार हो गया, चार में से आपको माइनस करना, चार दो छः दो आठ, चार दो छः दो आठ, ये भी नहीं होगा। एक तीन चार हो गया, सॉरी चार में से आप माइनस करो पाँच दो सात, ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए छः तीन नौ, पाँच दो सात दो नौ, देखा जीरो या फिर ग्यारह आ गया। राइट आंसर हो गया ना आपका डी, डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो गया। तो इस तरीके से जब आप क्वेश्चन को करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से कर लेंगे। यही सबसे बेस्ट तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, और बेसिक आपको पता होगा, फॉर्मूले लगाकर आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन जो तरीका मैंने आपको बताया यही सबसे बेस्ट तरीका है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और ये जो तरीका मैंने आपको बताया है ना, अगर ना समझ आया हो तो ये तरीका भी मुझे बता देना, मैं इसकी भी एक पाँच मिनट की वीडियो बना के डाल दूंगा, ठीक है, ताकि वहां पर आपको क्लियर हो जाएगा। जो कॉन्सेप्ट समझ ना आया करे भाई बता दिया करो, मैं पाँच पाँच मिनट की वीडियो बना के डालना स्टार्ट कर चुका हूँ, पाँच पाँच मिनट की वीडियो बना के डाल दूंगा जो भी कॉन्सेप्ट आपको समझना है। अगला क्वेश्चन देखो, कहता है कि दो अंकों की कितनी संख्या तीन या पाँच से डिविजिबल है, लेकिन इसके मल्टीपल से डिविजिबल नहीं होनी चाहिए, ऐसा इस क्वेश्चन का कहने का मतलब है। तो दो अंकों की संख्या दस से स्टार्ट होती है, निन्यानवे तक जाती है। तो सबसे पहले हम तीन का निकालेंगे कितनी संख्या डिविजिबल है, फिर पाँच का निकालेंगे और तीन और पाँच का जोड़ देंगे, उसके बाद पंद्रह का निकाल के उसमें से माइनस कर देंगे। कैसे निकालेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तीन का निकालते हैं, तो दस के बाद तीन से कौन सी डिविजिबल पहली संख्या होती है, आप कहेंगे बारह होती है। लास्ट कौन सी हो जाएगी, निन्यानवे हो जाएगी। तो अब टर्म निकाल लेंगे, इसके बीच कितनी तीन से डिविजिबल है, बिल्कुल आप करेंगे निन्यानवे माइनस बारह और डिवाइड करेंगे इसका डिफरेंस, डिफरेंस हर संख्या के बीच तीन है प्लस वन, ठीक है। अब यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका आ जाएगा eighty seven by three plus one बराबर आपका कितना आ जाएगा।
उनतीस तीन सत्तासी होता है ना, हाँ बिल्कुल, उनतीस एक तीस। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे कहूँ कि आपका तीन से डिविजिबल कितनी संख्याएं निकल के आई हैं, आपकी तीस निकल के आई हैं। अब भाई आप पाँच से निकाल लो, यही मेथड यूज़ करके आप पाँच से निकाल लो कि पाँच से डिविजिबल कितनी है। तो पाँच से डिविजिबल पहली संख्या कितनी होगी, पाँच से पहले डिविजिबल संख्या होगी दस, लास्ट कितनी होगी नाइन्टी फाइव। अब निकाल लो भाई ninety five minus ten divide by आपका हर संख्या के बीच डिफरेंस पाँच का हो रहा है और सॉरी प्लस वन। आगे सॉल्व करेंगे, पंचानवे में से दस जाएगा तो आपका पचासी बटे पाँच प्लस एक बराबर आ गया सत्रह प्लस एक अठारह, क्योंकि सत्रह से कटेगा, सत्रह पंजे पचासी प्लस एक, तो कहने का मतलब पाँच से डिविजिबल जो संख्याएं हैं वो कितनी आपकी आ जाएंगी अठारह। इतनी बात क्लियर है। अब हमें सिर्फ कौन सी चाहिए, सिर्फ हमें चाहिए आपकी पाँच और तीन वाली, हमें इसके मल्टीपल वाली नहीं चाहिए, तो हम वो निकाल के इसमें से माइनस करेंगे। माइनस करने के लिए दस से निन्यानवे के बीच पंद्रह से डिविजिबल कौन सी संख्या पहली हो जाएगी, तो पहली पंद्रह हो जाएगी, लास्ट पंद्रह छक्का नब्बे। अब अगर आप नब्बे में से पंद्रह को माइनस करेंगे और डिफरेंस कितना है हर संख्या के बीच, पंद्रह प्लस वन, नब्बे में से पंद्रह जाएगा तो आपका कितना बचेगा, आपका पचहत्तर बचेगा, और पचहत्तर बटे पंद्रह प्लस वन, पंद्रह पचे पचहत्तर पाँच एक छः, कहने का मतलब है पंद्रह से डिविजिबल संख्याएं कितनी है, छः हैं। तो हमें जो है ये वाली संख्या निकालनी है इसमें से, क्योंकि वो इंक्लूड है। तो तीस और अठारह आपका अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस में से जब आप छः माइनस करेंगे तो आपका बयालीस हो जाएगा। ये बयालीस वो संख्या है जो तीन या पाँच से सिर्फ डिविजिबल हैं, इसके मल्टीपल से डिविजिबल नहीं है, क्योंकि मल्टीपल हमने छः निकाल दी हैं। ठीक है, तो राइट आंसर आपका फोर्टी टू बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन को समझो, यही क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आएंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु के मूल्य में पैंतालीस परसेंट की वृद्धि की जाती है और फिर पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक छूट की अनुमति दी जाती है, तो अंत में वस्तु का मूल्य कितना हो जाएगा। कहने का मतलब है कि पहले तो पंद्रह परसेंट पैंतालीस परसेंट की वृद्धि की गई, फिर पंद्रह परसेंट की कमी की गई और फिर पंद्रह परसेंट की कमी कर दी गई है। तो अगर ये आप यहाँ पर रेशो से सक्सेसिव लगाएंगे तो आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से लगाइए, क्वेश्चन बहुत ही आसान बन जाएगा। पहले वृद्धि करी गई है पैंतालीस परसेंट की और फिर पंद्रह परसेंट की कमी की गई है, ठीक है, और प्लस माइनस कितना होता, माइनस हो जाता है। अब इसका पंद्रह और पैंतालीस का गुणा कितना हो जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, कैरी आया सात, पंद्रह पंद्रह चकू साठ, ठीक है, और साठ और सिक्सटी सेवन आ जाएगा, है ना, और अपॉन आपका हंड्रेड हो जाएगा। तो पैंतालीस में से पंद्रह जाएगा तो कितना बचेगा, प्लस का तीस, और यहाँ से कितना माइनस का निकलेगा, सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव।
जब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो आपका तीस में से सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव जाएगा तो आपका बचेगा तेईस पॉइंट पच्चीस। अब यहाँ तक आप लोग पहुँच गए। अब इसका एक और आगे अगला सक्सेसिव लगा लो, है ना। अगला सक्सेसिव लगाने के लिए आपका हो गया, ये प्लस का निकला था भाई, आपका निकला प्लस का तेईस पॉइंट पच्चीस और माइनस का पंद्रह, क्योंकि अब ये वाला सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। और प्लस माइनस माइनस होता है। अब इसका गुणा कर लो, पंद्रह पचे पचहत्तर, पचहत्तर का पाँच, कैरी आया सात, पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस, कैरी आया तीन, पंद्रह ते पैंतालीस, तीन अड़तालीस, कैरी आया फोर, पंद्रह दूनी तीस, चार चौंतीस, ठीक है। दो संख्याओं के बाद लगा हुआ है और नीचे हंड्रेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, थ्री पॉइंट फोर। अब इसमें से आपको जो है वो, इसको नीचे वाले को मिटा लो भाई, सॉल्व करना है हमें आगे उसे। अब देखो अगर तेईस पॉइंट पच्चीस में से पंद्रह माइनस करोगे तो आपके पास बटेगा आठ पॉइंट पच्चीस। अब आठ पॉइंट पच्चीस में से आपको three point four eight seven five minus करना है। थ्री पॉइंट, ये प्लस का था और ये माइनस का था, इसलिए माइनस करना है। थ्री फोर एट सेवन फाइव। अब इसको माइनस करोगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। माइनस कैसे करना, दस में से पाँच गया पाँच, नौ में से सात गया तो आपका हो जाएगा कितना, दो, ठीक है। यहाँ पर चार बचा तो आठ छः चौदह, ठीक है। यहाँ पर आपका एक बचा तो कितना हो जाएगा ग्यारह, सात चार ग्यारह, और यहाँ पर सात में से तीन जाएगा तो आपका बचेगा चार। तो ये प्लस का निकल के आया चार, मतलब चार point seven six two five जो है वो वृद्धि हुई है। राइट आंसर आपका भी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो इस तरीके से जब आप करेंगे तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहता है कि दस सेमी किनारे वाले घन से काटे जा सकने वाले सबसे लंबे सबसे लंबे लंबवृत्तीय शंकु का आयतन बताना। सबसे लंबे यानी सबसे बड़े, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एक स, आप एक वो बना लें, ये लीजिए आपने ये बना लिया, ऐसे बना लेते हैं ना, एक मिनट एक मिनट बच्चों, हम बनाएंगे इस तरीके से। नहीं यार इस तरीके से नहीं बनाना है, इस तरीके से बनाए, वो नीचे आना चाहिए मेरे ख्याल से, है ना, नीचे आना चाहिए तभी आपको समझ आना चाहिए, क्योंकि मुझे समझाना है भाई, अगर समझा नहीं पाया तो मज़ा नहीं आएगा। बिल्कुल अब बन गया, इतना ठीक है। अच्छा एक चीज़ बताओ, अगर आप इसके अंदर एक शंकु बनाएंगे, एक शंकु बनाएंगे ऐसे करिए, यहाँ से बेस डाल के एक सपोज करिए यहाँ पर एक शंकु बनाएंगे, ठीक है, ऐसे आपने, सॉरी, यहाँ पर एक शंकु बनाया आपने, ठीक है। तो शंकु जब आप बनाएंगे तो इसकी हाइट क्या होगी, आप क्या कह सकते हैं इसकी हाइट क्या होगी? हाइट तो इसकी यही होगी ना भाई, यही तो हाइट होगी इसकी, मानते हो ना यही हाइट होगी? आप बोलोगे हाँ यही हाइट होगी। अच्छा इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी? जैसा कि इसकी भुजा दे रखी है 10 सेंटीमीटर, हाइट दे रखी है और ये भी 10 सेंटीमीटर दे रखी है, तो इसकी हाइट भी 10 सेंटीमीटर हो जाएगी, लेकिन त्रिज्या इसकी कितनी हो जाएगी? 5 हो जाएगी, क्योंकि सेंटर में ये आएगा ना इसके, तो इधर भी 5, इधर भी 5 और इधर भी 5। इतनी बात क्लियर है। अब आपको निकालना क्या है, इसी इसी शंकु का तो आयतन निकालना है। आयतन कितना होता है? एक बटे तीन पाई, मतलब पाई लिख दो, पाई एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर. अब आर कितना है? पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर एच. तो आर तो आपका पाँच इंटू पाँच हो जाएगा और एच कितना हो जाएगा आपका दस। तो पचम पच्चीस दहम दो सौ पचास, दो सौ पचास पाई बटे तीन आपका जो है वो आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ये ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। तो आपसे बोला गया था कि 10 सेमी किनारे वाले, 10 सेमी से ही आपको पता चल जाना चाहिए था बिना डायग्राम बनाए कि हाइट उसकी 10 होगी और त्रिज्या उसकी 5 हो जाएगी। इस क्वेश्चन को जब आप 5 बार कर लोगे, मैं कहता हूं कभी भी आप डायग्राम नहीं बनाओगे। अगर डायग्राम बना देना तो कहना आप खुद डायग्राम नहीं बनाओगे। इसीलिए कहता हूं कि जितने टाइम मेरे मेरे साथ मिलता है उतने टाइम प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस के अंदर बहुत कुछ सिखा दूंगा, आप जो है वो क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे। और जो क्वेश्चन पेपर में आते हैं वही क्वेश्चन मैं करवाता हूं आपको। ये नहीं कि जैसे टेक यूट्यूब चैनल्स है ना, अपने यूट्यूब चैनल की वीडियो का लेंथ इंक्रीज करने के लिए आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन दे दे के आपको फंसाते रहते हैं, वो तरीका भाई यहाँ नहीं है। यहाँ आपको कोशिश की जाएगी कम से कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करवाने की और कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से क्लियर करवाने की। लेकिन फिर भी मैं स्लो स्लो पढ़ाता हूँ ताकि सभी बच्चों को समझ आए, और अगर आपको स्लो लगता है तो आप 1.5x की स्पीड से जो है इस वीडियो को बढ़ाकर देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है कि किसी मूलधन पर 25% की ब्याज दर से दो वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर 1725 है, तो चक्रवृद्धि ब्याज के मामले में ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि है, तो मूलधन ज्ञात करिए। सिंपली कहने का मतलब अगर आपकी रेट 25% दे रखी हो तो साधारण ब्याज में दो साल की रेट कितनी हो जाएगी, आपकी 50% ब्याज की रेट हो जाएगी, हो जाएगी ना भाई। अब देखो वहीं पर अगर 25% आपकी रेट दे रखी हो तो चक्रवृद्धि ब्याज में दो साल की रेट कितनी हो जाएगी, वो निकालने का तरीका मैंने बताया आपको। प्लस का 25, फिर प्लस का 25 और फिर 25 25 में 625, ओके, अपॉन 100, यही तो बताया भाई। तो 25 25 आपका कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, और 50 और प्लस कितना हो जाएगा, 6.25, यही तो हो जाएगा। तो दो साल का जो कंपाउंड इंटरेस्ट की जो रेट हो जाएगी, ठीक है, वो कितनी हो जाएगी, वो 56.25 हो जाएगी, हो जाएगी ना। अब डिफरेंस आपको इन दोनों में कितना देखने को मिल रहा है, आप कहेंगे सर मुझे तो 6.25 का ही देखने को मिल रहा है, और वो डिफरेंस किसके बराबर है, 1725 के बराबर है।
है ना भाई, बराबर सत्रह सौ पच्चीस के। काट लो भाई। अगर मैं ये दो, ये पॉइंट हटा के मैं इधर दो जीरो लगा लूँ, कोई दिक्कत है? मैं इसे काटूंगा पच्चीस पच्चीस में छः सौ पच्चीस। यहाँ पर मैंने काटा पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ के बाद कितना बचा आपका, यहाँ पर आपका बचा बाईस, है ना, तो दो सौ पच्चीस हो गया, पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस और दो जीरो। इतनी बात क्लियर है, दो जीरो हो गया। अगर मैं इसे चार से गुणा कर दूं, हमें तो सौ परसेंट बनाना है ना, ये लो भाई ये सौ परसेंट हो जाएगा और वही तो हमें बताना है मूलधन। तो जीरो चार नौ या छत्तीस का छः कैरी आया तीन, चार छः चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, सत्ताईस छः सौ इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। क्लियर है ये क्वेश्चन? बढ़े, इसमें मैंने उधर चार का गुणा किया तो इधर भी मैं चार का गुणा करूंगा तो ये सौ परसेंट निकल के आ जाएगा। और सौ परसेंट क्या निकलता है, सौ परसेंट आपका जो है वो प्रिंसिपल निकल के आया है। ओके, प्रिंसिपल निकल के आया है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि if two A plus five B बराबर आपका ट्वेल्व दे रखा है तो ए बी बराबर तीन है, आपको वैल्यू बतानी है four A square plus two B square का। मैं कहता हूं कि आपको फॉर्मूला एक पता होगा, ए प्लस बी का क्या होल स्क्वायर, पता है ना फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square और प्लस आपका हो जाता है टू ए बी, यही तो होता है। तो अब देखिए यहाँ पर आप अगर इसे ए मान लो, इसे बी मान लो, तो आप यहाँ पर सॉल्व करोगे तो क्या सॉल्व करोगे, यही तो सॉल्व करोगे, two A plus five B का होल स्क्वायर है ना। तो यहाँ पर करोगे आप फोर ए स्क्वायर प्लस पच्चीस का बी स्क्वायर और फिर प्लस करोगे two A B, A B मतलब पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, बीस। ए बी कितना दे रखा है, तीन दे रखा है। इतनी बात क्लियर है। हमें किसका इसका मान बताना है, तो यहाँ कितना मान दे रखा है, बारह, बारह बार में एक सौ चवालीस और ये बीस दिए साठ। अब इधर साठ माइनस कर देंगे, ठीक है, और साठ माइनस जब कर देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, यही तो बचेगा फोर स्क्वायर प्लस पच्चीस बी का स्क्वायर, ठीक है। जब इसमें से माइनस करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका, आपका निकल के आएगा चार चौरासी, तो आंसर जो है वो आपका एट्टी फोर निकल के आ गया। क्लियर है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक्स के वेतन में बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है और फिर बीस परसेंट की कमी की जाती है, तो वेतन में क्या बदलाव आया। अच्छा, पहले आपने वृद्धि करी है पाँच से छः कर दिया है, फिर आपने कमी करी है पाँच से चार, है ना, तो पचम पच्चीस और छः चौक चौबीस, तो पच्चीस पे जो है वो आपकी एक की कमी हुई है इंटू हंड्रेड, तो कितने चार परसेंट की कमी हुई है, कितने की कमी हुई है, चार परसेंट डिक्रीज हुआ है। क्लियर है। चलो।
अगला क्वेश्चन देखो, यदि मोना और सोना मिलकर एक टाइपिंग कार्य को 18 दिन में कर सकते हैं, मतलब मोना प्लस सोना जो है वो 18 दिन में कर सकते हैं, लेकिन इसे जो है वो सोना अकेले कितने दिन में करती है, 24 दिन में करती है। इसका एलसीएम ले लो बहत्तर, तो इफिशियंसी कितनी आ जाएगी, मोना और सोना की जो है अठारह चौकू बहत्तर आ जाएगी, लेकिन सिर्फ सोना की जो है वो कितनी आएगी, ये एस है भाई, ठीक है, एक बार दोबारा लिख दूँ, बहुत सारे बच्चे तो इसको कुछ और ही मान लेंगे भाई, है ना, पाँच मान लेंगे, अब क्या ही बताऊँ, ये एस है, ठीक है। अब एस की कितनी आ जाएगी, चौबीस तीन बहत्तर। अगर एस की तीन है, एस की तीन है तो मोना की कितनी होगी, एक ही तो होगी भाई एफिशिएंसी। तो मोना जो है इसे कितने, मोना अकेले कितने इसे करेगी, तो एक ही एफिशिएंसी से भाई बहत्तर घंटों में ही तो करेगी, बहत्तर दिनों में ही तो करेगी, घंटे नहीं दिन दे रखा है। राइट आंसर आपका डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि एक कस्बे की जनसंख्या अस्सी हजार है, पहले वर्ष में आठ परसेंट की कमी हुई, दूसरे वर्ष में पाँच परसेंट की वृद्धि हुई है, तो दो वर्ष के अंत में क्या हो जाएगा। सिंपली आप अस्सी हजार लिखो, अस्सी हजार में पहले कमी की गई है, ठीक है, चार पचास दो पच्चीस, मतलब आपकी तेईस पच्चीस रेशियो बन जाएगा। अब रेशियो कैसे बनता है ये लोग आप लोगों को पता होना चाहिए। इतनी छोटी छोटी बातें इस Practice set के अंदर मैं बताने की कोशिश नहीं करूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपको पता होना चाहिए, लेकिन फिर भी बता देता हूं भाई। जब आप इसे सॉल्व करोगे आठ बटे हंड्रेड, तो यहाँ पर आपका जो है निकल के आ जाएगा कितना, आपका निकल के आएगा दो बटे पच्चीस। दो बटे पच्चीस में से दो कमी करोगे तो तेईस पॉइंट पच्चीस आपका रेशियो बन जाएगा। ओके, चलो अब पाँच परसेंट की वृद्धि करोगे तो एक बटा पाँच होता है, एक बटा बीस होता है, और एक बटा बीस मतलब आपका हो गया इक्कीस बटा बीस, इक्कीस बटा बीस। अब इस क्वेश्चन को क्या आप सॉल्व कर सकते हो? मैं कहता हूं कि मल्टीपल सात का तो तीन का तो आएगा ही आएगा, इस तीन इक्कीस को कोई काट पाएगा? आप कहेंगे नहीं काट पाएगा। चेक कर लो भाई इस तीन के मल्टीपल से कौन है, ठीक है, आप कर लो सात छः तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस नौ एक दो, ये भी यूनिट डिजिट तीन से नहीं डिवाइड हो रहा है, ठीक है, आठ छः चौदह, एक पंद्रह, पंद्रह चार, पंद्रह चार कितना हो गया उन्नीस, ये भी नहीं डिवाइड होगा तीन से। सात, ये सात दो नौ कट गया, आठ सात पंद्रह, ये जो है वो आपका तीन से डिवाइड हो रहा है, ये डिवाइड हो रहा है तीन से, इसको देख लो भाई, पाँच चार नौ आठ दो दस, ये नहीं डिवाइड हो रहा, तो राइट आंसर आपका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये स्मार्ट अप्रोच जब लगाओगे तो आप क्वेश्चन को सॉल्व करना सीख जाओगे, ठीक है। यही मेरी हमेशा कोशिश रहती कि मैं आपको जो है वो बिल्कुल सही से समझाऊं कि क्वेश्चन ना सॉल्व करना पड़े, कैलकुलेशन ना करना पड़े, ताकि आप क्वेश्चन को बहुत ही कम समय में सॉल्व कर लें। इसीलिए ये सारी ट्रिक्स बताता हूं कि किस तरीके से इन क्वेश्चन को सॉल्व किया जाना है। ओके, तो राइट आंसर आपका जो हो गया वो कौन सा हो गया भाई, कहाँ गया पेन भाई, आपका सी बिल्कुल सही जवाब हो गया।
चलो अगला देखो भाई, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि त्रिभुज ए बी सी में बी समकोण है, तो सिंपली बना, बना लो भाई समकोण, ये लो, मैंने कहा ये लो भाई समकोण बना लिया आपने, ठीक है। इसको इधर रखो, आपने बोला कि ये ए है, ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया और ये आपका सी हो गया, बी पर समकोण है, ठीक है। और ये टेन ए हमेशा बोला है मैंने, आप लिख लो लम लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का, क्यों बोलता हूँ, बहुत ही आसानी रहती है। टेन लंब बटे आधार, लंब आपका एक हो जाएगा अगर आप ये ए लेंगे, लंब आपका एक हो जाएगा और ये आपका आधार कितना हो जाएगा, ये रूट थ्री हो जाएगा, तो आपका कर्ण कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। पाइथागोरस प्रमेय से करके देख लेना भाई, अगर आपको पाइथागोरस प्रमेय नहीं लगानी आती है तो भाई ये सेट भी मत लगाना, ओके, फिर आपके बस का नहीं है सेट करना, सेट लगाना छोड़ देना भाई। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अब ये वैल्यू पुट करनी है आपको, है ना, वैल्यू पुट करनी है, सिंपली वैल्यू पुट करो भाई। साइन ए, साइन क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है, और ए से लेना है, लंब बटे कर्ण, लंब आपका क्या हो जाएगा, लंब एक हो जाएगा, कर्ण आपका दो हो जाएगा, है ना, सॉरी लंब बटे कर्ण है और हमने साइन ए ले, लेना है, लंब बटे कर्ण, तो एक बटे दो इंटू आपका कॉस सी, आधार बटे कर्ण, आधार ये हो जाएगा, कर्ण ये हो जाएगा, तो ये एक बटे दो प्लस कॉस ए, कॉस क्या है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, आधार ये हो जाएगा, कर्ण ये हो जाएगा, तो root three by two into, उसके बाद क्या साइन सी, सी लेना साइन, साइन कितना होता है, लंब बटे कर्ण, लंब आपका कितना हो जाएगा रूट थ्री और कर्ण आपका दो हो जाएगा। तो सिंपली यार इसको सॉल्व कर लो, ये आपका कितना आ जाएगा एक बटे चार प्लस आपका तीन बटे चार, तो ये आपका चार बटे चार मतलब आपका एक बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। बढ़े,
ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। हमने टोटल 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। I hope सभी क्वेश्चंस आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आए होंगे और आशा करता हूँ आपको क्लास भी पसंद आई होगी। और अगर क्लास पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और यहाँ तक जो भी बच्चे बने रहे हैं उन सभी से निवेदन है कि अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और मिलते हैं कल की क्लास के अंदर नए नए क्वेश्चंस के साथ और सीखेंगे कुछ अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स को। ओके।